Hello everyone, this is Savita Pathak. कल के वीडियो क्लास में हमने अपना थर्ड पद का अर्थ किया था। आज हम अपना नेक्स्ट पद स्टार्ट करने वाले हैं। प्रस्तुत पद सूरदास द्वारा रचित सूरसागर में संकलित भ्रमर गीत से लिया गया है। पद में ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है तथा इस पद में भावात्मक शैली का प्रयोग हुआ है। वियोग श्रृंगार रस की प्रमुखता है इस पद में। जब उद्धव श्री कृष्ण का संदेश गोपियों को सुनाते हैं और उन्हें योग साधना के लिए प्रेरित करते हैं, गोपियाँ जब श्री कृष्ण का यह संदेश सुनती है तो वे उद्धव को विभिन्न उदाहरण देते हुए कहती है कि जिसका मन जिसमें लग जाता है उसे वही सुहाता है और हमारा मन तो श्री कृष्ण में लगा हुआ है, इसलिए योग को स्वीकार करना हमारे वश में नहीं है। गोपियाँ उद्धव को कौन कौन से उदाहरण देकर अपनी बात को कहती है, ये हम इस पद में देखते हैं। उदो मन माने की बात। गोपियाँ उद्धव से कहती है कि हे उद्धव, यह तो मन के मानने की बात है कि जिसका मन जिसमें लग जाए उसे वही प्यारा लगता है और हमारा मन क्या है, श्री कृष्ण में लगा हुआ है, तो हमें श्री कृष्ण ही प्रिय है। दाग छुआरा छाड़ी अमृत फल विष कीरा विस्खात। अब गोपियां अपनी बात को उद्धव के सामने उदाहरण देकर स्पष्ट करती है और कहती है कि विष का कीड़ा विष ही खाता है, अर्थात उसे विष ही प्रिय लगता है। उसके सामने कितने ही मीठे मेवे रख दिए जाए, अर्थात दाग छुआरे कितने ही उसके सामने अमृत के समान मीठे फल रख दिए जाए, तभी भी वह उन्हें नहीं खाता है और वह विष को ही खाता है, अर्थात उसे विष ही प्रिय लगता है। नेक्स्ट लाइन देखिए, जो चकोर को देही कपूर को तजी अंगार अगात। चाहे चकोर को कोई सुगंधित और शीतल कपूर चुगाए, अर्थात उसे कितना ही सुगंधित और शीतल कपूर दे दिया जाए, लेकिन वह उसे भी क्या है, त्याग कर झुलसा देने वाले अंगारे को ही खाता है। नेक्स्ट लाइन देखिए, मधुप करत घर फोरी काठ में बदत कमल के पात। मधुप यहाँ पे भंवरे के लिए आया है, घर यानी कि फोरी, फोरी मीन्स होता है फोड़ना या छेद करना, काठ मीन्स लकड़ी, अर्थात जो भंवरा होता है वो अपना घर बनाने के लिए कठोर जो लकड़ी होती है उसमें भी छेद कर देता है।
बंधत कमल के पास, लेकिन वह कमल की कोमल पंखुड़ियों के बीच बंद हो जाता है, उसे वह छेद कर बाहर नहीं निकलता है। गोपियां इस उदाहरण के माध्यम से उद्धव से कहती है कि जो भंवरा है कठोर लकड़ी को भी छेद कर बाहर निकल जाता है, यानी कि उसमें भी अपना घर बना लेता है, लेकिन वह कोमल की कोम, कमल की कोमल पंखुड़ियों को नहीं छेद कर बाहर निकलता। इसका कारण क्या है कि वह उसे क्या है, कमल उसे प्रिय होता है और उसका मन उसमें ही लगा हुआ है, इसलिए वह उसे छेदना नहीं चाहता था, काट कर बाहर नहीं निकलना चाहता है। जो पतंग हित जानी अपनो दीपक सो लपटात। इसी प्रकार दीपक से प्रेम करने वाला पतंगा दीपक की लो से लिपटने में ही अपनी भलाई मानकर उसमें भस्म हो जाता है। सूरदास जाको मन जासो सोही ताही सुवात। आगे सूरदास जी कहते हैं, गोपियां कह रही है उद्धव से कि योग को स्वीकार करना हमारे वश की बात नहीं है। जिसका मन जिसमें लग जाता है उसे वही सुहाता है, और हमारा मन तो क्या है, श्री कृष्ण में लगा हुआ है, इसलिए हमें वही प्रिय लगते हैं। हम आपके जो योग संदेश का संदेश है उसे हम स्वीकार नहीं कर सकते, यह हमारे वश की बात नहीं है। क्लियर स्टूडेंट? ओके, आप सभी को ये वर्क करके देखना है। अब हम अपने जो क्वेश्चन आंसर है वो स्टार्ट करेंगे।